छप्पन इंच के सीने वाले हिजड़े भी गाल बजा लेते हैं। तो पिछली बार क्या किया था, नींबू बांध रहे थे उस पर। देश कैसे आगे बढ़ सकता है, युवा कैसे आगे बढ़ सकता है, किसान कैसे आगे बढ़ सकता है, किसकी कमी है? सरकार की कमी है ना। तो जिस सरकार की कमी है तो इसका मतलब नकारा और निकम्मी सरकार है।
आज मोदी जी की जो किस्मत है वो देश के काम आ रही है, खुद ही बोला मोदी जी ने।
देखिए, मोदी जी की किस्मत नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Social News, मैं आपके साथ मोहम्मद अकरम। लगातार देख रहे हैं आप किस तरीके से अभी हाल ही में एक हफ्ते पहले ही पूरे देश में आग लगा दी गई। जवानों का गुस्सा था, साफ तरीके से देखा जा सकता है कि चार साल की जो नौकरी मिल रही थी उनको, सेवा करने का मौका मिल रहा था, वो कहीं ना कहीं उनको बहुत कम लग रहा था। और होना भी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से इंसान मेहनत करता है, सालों साल अपने आप को उस त-, उस सिचुएशन में ढालता है कि वो देश की रक्षा कर सके, बॉर्डर पे खड़ा हो सके, उसके बाद जब उसको ये पता चलता है कि सिर्फ चार साल मात्र हमें काम करने को मिलेगा और सरकार ये कहती है कि हम आपको सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी देंगे, क्या जवान जो देश की रक्षा करना चाहता है, जो देश के लिए अपने आप को बलिद-, अपना बलिदान देना चाहता है, क्या वो सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करेगा? क्या वो किसी के दरवाजे पे खड़ा रहेगा? या क्या वो किसी के लिए अपना चौबीस घंटा लाठी लेके खड़ा रहेगा? बहुत बड़े सवाल हैं खुद में ही। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, आज हमारे साथ सेना के जवान मौजूद हैं नरेंद्र भाई, उनसे सबसे पहले यही जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से देखते हैं ये चार साल का जो सरकार, अ, नौकरी दे रही है युवाओं को, पाँच साल कर दिया है मैं फिलहाल आपको बता दूं, और जो पेंशन मिलने वाली थी, जो लास्ट में उनको भुगतान मिलने वाला था, वो भी ज़्यादा कर दिया है, लेकिन क्या इतना काफ़ी है? मैं आपसे जानना चाहूँगा।
देखिए, पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं जिंदाबाद क्रांति फौज का राष्ट्रीय संयोजक हूँ।
हम्म,
और रही बात आपने जो पूछा कि ये जो सेना के लिए जो जो नौजवान हैं उनके लिए चार साल का अग्निपथ के माध्यम से कोटा निजी निजीकरण जो कर रहे हैं, फिर पाँच साल किया जब शोर मचा, तो इनका कोई मतलब कि इनका विश्वास नहीं कर सकते।
हम्म, हम्म,
ये लोग दोगले लोग हैं, चोगले भी कह सकते हो, मतलब गिरगिट तो फिर भी समय लेता होगा बदलने में, इनका पता ही नहीं कितने रंग बदलते हैं, समझे नहीं। इन्हें नौरंगा कह दो, क्या कह दो, इनका तो कुछ पता नहीं कितने रंगीले हैं ना, एक्सपीरियंस है ना, कुछ भी नहीं है।
लगता नहीं आपको एक्सपीरियंस नहीं सरकार चलाने का?
पाखंडी लोग हैं, अंधविश्वासी लोग हैं, तार्किक लोग नहीं हैं, तार्किकता पे काम नहीं कर सकते। ये विज्ञान को नहीं मानते, ये पाखंड को मानते हैं, समझे नहीं। अभी देखिए, जब नासा पे, नासा वालों ने भेजा यान, तो फिर हमारे उसके बाद में इसरो ने भेजा, तो पिछली बार क्या किया था, नींबू बांध रहे थे उस पर, हैं, जो यान गया था अंतरिक्ष में, उसमें नींबू बांध रहे थे, तो उनकी मानसिकता देखिए, नींबू बांधने से क्या होता है, है जब नींबू से सारे काम हो रहे थे तो फिर यहीं नींबू बुला लेते, यहीं मंत्रों से पता कर लेते कौन से ग्रहों पर जीवन है, इसमें ब्रह्मांड में कहाँ जीवन है, क्या फ़ायदा इतना बड़ा यान भेजा तुमने, उसका कोई फ़ायदा नहीं।
देशभक्त तो है ना, मानते हैं देश, देशभक्त तो कहते हैं।
तो ये लोग अंधविश्वासी लोग हैं, पाखंडी लोग हैं, और इस देश को क्या किस ओर ले जाना चाहते हैं ये समझ नहीं आती। रही बात इनकी सोचने की कि जो नौकरियां जो पंद्रह साल थी, बीस साल थी, उनको घटाकर ये चार चार साल, पाँच पाँच साल कर रहे हैं, तो स्थिति क्या होगी? जो देश में जो वृद्धा पेंशन मिल रही है, तो ये तो वृद्धा पेंशन जो मिल रही है, इसका मतलब वृद्ध तो इन्हें दुश्मन लिखते होंगे, बोझ लगते होंगे देश पे।
तो ये कहेंगे साठ साल के बाद वृद्धा पेंशन बंद कर दी जाए और जितने वृद्ध हैं इनका रजिस्ट्रेशन करा दिया जाए। निगम बोध घाट हैं, जितने भी शमशान घाट हैं, और वहाँ जाएं, लेट जाएं, सरकार की ओर से लकड़ियाँ फ्री में होंगी, उनको बांध के जला दिया जाए। जैसे सती प्रथा होती थी ऐसे वृद्धा प्रथा कर देंगे। हाँ, वृद्धों को ज़बरदस्ती फूंक देंगे।
ना ना
ये एक नई योजना भी आ सकती है। तो इन पाखंडी लोगों को, इन मानसिक बीमार लोगों को, जिन्हें इंसान के बारे में नहीं पता, देश कैसे आगे बढ़ सकता है, युवा कैसे आगे बढ़ सकता है, किसान कैसे आगे बढ़ सकता है, बिजनेसमैन कैसे आगे बढ़ेगा, हैं?
कांग्रेस, वो तो कह रहे हैं कि कांग्रेस भड़का रही है, हम तो योजना लाते हैं। अग्निपथ एक नाम ही खुद में बहुत बड़ी बात है, वो बता रहे हैं कि अग्निपथ जैसा नाम हमने दिया।
देखिए, कांग्रेस इनकी मम्मी और चाची हो सकती है, हमारी कुछ नहीं है। इनकी मम्मी चाची हो सकती है, आरएसएस की हो सकती है अम्मा, हमारी कोई नहीं। ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, नौटंकी करते हैं, ये देश को लूटने का काम कर रहे हैं, इनके बस की कुछ नहीं है, समझे नहीं। पहले ये कोई चीज़ लागू करेंगे, मूर्ख करेंगे, पीछे देश को भगाएं, बेच देंगे। अब ये नहीं पता कि ये नौजवानों के माध्यम से क्या देश को बेच रहे हैं, कौन सी चीज़ ऐसी बिक रही है देश की जो ये बाद में पता चलेगी। क्योंकि अभी पीछे ज्ञानवापी का दिखाया था तो उसके बाद पता चला कुछ और बेच चुके हैं, बहुत सारी अपनी चीज़ें, काफ़ी सारी चीज़ें बेच चुके हैं। सीमेंट की बहुत बड़ी बड़ी कंपनियाँ का निजीकरण करवा चुके हैं ज़बरदस्ती। बहुत सारे ऐसे जो कंपनियां जो चल रही थी उनको दबिश में अंबानी और अडानी के माध्यम से उनके अपने अंतर्गत कर लिया। नहीं करते तो भाई उनके साथ फूड प्रोडक्ट वगैरह सब इनके हाथ में, किसी को भी कहते हैं इनका फूड सही नहीं है और जहर से मर गए लोग, तो उसकी कंपनी बंद करा देते, उसे जेल भेज देते हैं बेचारे को। उससे जो है कर लिया इन्होंने, निजीकरण कर लिया, उसकी कंपनी छीन ली। अभी वो जो जो मार्केट में जो ब्रांड चल रहे हैं उन ब्रांडों पे कब्जा है अंबानी अडानी का। इस तरीके से सारे जितने प्रोडक्ट हैं सब पे कब्जा कर रहे हैं पीछे से।
लेकिन सवाल तो ये भी, नौकरी अगर नहीं देती सरकार तब भी लोग कोसते हैं।
हाँ
अब दो करोड़ की बात की थी, अब नौकरी दे रही तब भी कोस रहे हैं।
भाई साहब, नौकरी कोई दे नहीं रही है, नौकरी तो ऑलरेडी थी, पिछले सात सालों से इन्होंने भर्ती कहाँ की है जवानों को?
अब तो कर रहे हैं ना, अब तो
ना ना एक बार पिछले सात साल से भरते तो ये इतनी हालत स्थिति होती। इन्होंने भर्ती नहीं की, इन्होंने लोगों को रिटर्न लिया है और इंटरव्यू लिए और लोगों से फिजिकल टेस्ट लिए, उनको दौड़ाया, मगर सेना में भर्ती किसी को नहीं किया है।
पेपर चोरी हो जाता है, लीक हो जाता है, उनकी क्या गलती है?
अरे देखिए, पीपल किसकी किसकी कमी है? सरकार की कमी है ना। तो जिस सरकार की कमी है तो इसका मतलब नकारा और निकम्मी सरकार है, है इसे इस्तीफा देना चाहिए, दूसरी सरकार आनी चाहिए या दूसरा प्राइम मिनिस्टर आना चाहिए, मुख्यमंत्री आना चाहिए, क्योंकि ये नकारा और निकम्मे लोग हैं। इनके शासनकाल में बार बार पे, पेपर लीक हो जाते हैं और किसी भी मंत्रालय की कोई बात होती है उस मंत्रालय में आग लग जाती है, सारे कागजात जल जाते हैं, ये कुछ भी फेंक दें, कोई डॉक्यूमेंट नहीं।
मोद आप कह रहे हैं
हमारा स्वर्ण भंडार है जो सोना चांदी और जो हीरे जवाहरात जो देश के जो खजाने में जो जमा है, पता चलता है वहाँ के कागज़ जल गए। अब उसमें लिखा हुआ है डेटा में कि कितना खजाना है हमारे भारत में, वो गायब हो जाएगा, समझे। बंदरगाह ये प्राइवेट कर देंगे, सारे देश के बंदरगाह प्राइवेट कर दिए, जो मर्जी आ रहा है, चरस, स्मैक, गांजा, हीरोइन सब आ रहा है, उस पर कोई पूछ नहीं है। कितना घर के अंदर क्या इस देश के अंदर करना चाहते हैं? तो चाहते हैं ये देश नशेड़ियों का बने, शराब फ्री में बांट दें, चरस फ्री में बांटें, गांजा फ्री में बांटें, ताकि लोग जो है ना इस देश के लोग एकदम मानसिक रूप से बेकार हो जाएं और इनकी गुलामी करें। सिर्फ चरस, गांजे और नशे के लिए इनकी बदुआ गुलामी करें, इस देश को सोल ले जाया जा रहा है। ये नहीं चाहते।
अच्छा, चाइना की अगर मैं बात करूं, अभी चाइना ने एक विलेज बना रखा है पूरी तरीके से, कई बार वीडियोस वायरल हुई हैं, फोटोज़ वायरल हुई हैं, सरकार बोलने को तैयार नहीं, कई दिनों, कई दो सालों से के आसपास से भर्ती नहीं हुई सेना में। क्या चाइना की वजह से आज सरकार को भर्तियां लेने पड़ रही है, जो चार साल की भर्ती है? आपको नहीं लगता कि
देखिए, चाइना आइना कुछ नहीं है, चाइना चिंग पोंग पों पों जो भी है इनका, वो सब इनकी आपसी मित्रता है, सबका सगा है। ये चाइना का विरोध करते रहे, चाइना की मूर्तियाँ तुम्हारे पटेल साहब की हों या देश के कितने विशाल पुल बनवाए हों या बांध बनवाए हों, वाराणसी में भी पुल बनवाए, चाइना के लोगों से बनवाए। तो चाइना का कोई डर वर नहीं है, नहीं तो ये देश बेच रहे हैं, ये तो पाखंडी लोग हैं ना, कोई देश से मतलब थोड़ी है। ये वो लोग हैं जो इस देश का जीन नहीं है, जो नहीं नहीं, ये विदेशी मूल के लोग हैं, इनमें है ना, कोई छप्पन इंच का सीना नहीं है, छप्पन इंच के सीने वाले हिजड़े भी गाल बजा लेते हैं, तो वो उनसे कुछ नहीं होता।
चाइना डरता तो है ना, छप्पन इंच का सीना है हमारे, लाल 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 आंखें।
लाल आंखों से क्या है, लाल तो आंखें कौन कौन नहीं कर लेता, कितने स्वांग रच लेते हैं। हम रामलीला में देख लें, कहीं नाच रही हो, कोई वैश्या भी नाच रही होती है, वो भी नृत्य करती है, वो भी लाल आँख कर लेती है, तो अब क्या कहा जाए इनको। तो लाल आंखों का मतलब ये नहीं है, लाल आंखें कोई भी आदमी फिल्मकार और कोई शूटिंग करते हुए एक्टर भी कर लेता है लाल आंखें, तो वो कोई योद्धा नहीं हो गया।
नहीं, वो तो कह रहे हैं ना कि डर।
योद्धा तो योद्धा का पता चलता है युद्ध के मैदान में, जब युद्ध करता है उसको पता होता है कि इसके कितने बाण शस्त्र अस्त्र मजबूत हैं, युद्ध करने की कला है कि नहीं। समझे, नाटक करने से कोई योद्धा नहीं होता।
लेकिन मोदी जी की किस्मत काम आ रही है देश के, ये मानेंगे कि नहीं मानेंगे? पहले 2014 से पहले देश कुछ नहीं था, आज मोदी जी की जो किस्मत है वो देश के काम आ रही है, खुद ही बोला मोदी जी ने।
हम्म। देखिए, मोदी जी की किस्मत नहीं है, मोदी जी की किस्मत नहीं, मोदी जी की ऐसी किस्मत हो सकती है कि इतने देश में इतने मूर्ख अंधभक्त हैं जो जो पाखंडवादी व्यवस्था को लिए घूम रहे हैं, जिनकी मानसिकता सड़ चुकी है, उनकी वजह से ये कीड़ा पल रहा है देश के ऊपर। तो कीचड़ भरी पड़ी है, जो कीचड़ जो धर्म और मजहब के नाम पे जो पाखंड की कीचड़ देश में दलदल जो फैला रखी है, उसके ये कीड़े हैं, उस पर दौड़ रहे हैं। अगर ये दलदल साफ हो जाए ना, धर्म मजहब के और जात पात के नाम के जो पाखंड की पूरे देश में फैला रखी है, अगर ये इससे निकल के आदमी हिंदू मुसलमान से निकल के इंसानियत पे आ जाए, इंसान पे आ जाए, तो मुझे लगता है ये कीड़े बिना किसी दवा के, वो बिना किसी कीट के वैसे ही मर जाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आपने सुना जिस तरीके से सरकार ने किसान आंदोलन में अगर बात की जाए, किसान आंदोलन हुआ था, किसान बिल लाई थी, उसको वापस लिया था। इसके साथ ही साथ सी एन आर सी पे भी अभी कुछ कानून नहीं ला पाया। एक बार तीसरी तीसरी बार जो अग्निवीर नाम से ये जो हो रहा है, अग्निपथ की स्कीम लाई गई है, इसको भी कहीं ना कहीं युवा जो चाह रहे हैं इसको भी वापस लिया जाए। अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या सरकार फिर एक बार अपने कदम पीछे हुए लेते हुए दिखाई देगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आप हमें ज़रूर बताइएगा आपको क्या लगता है सरकार किस तरीके से काम कर रही है और क्या इस स्कीम में कोई बदलाव हो सकता है और बदलाव होना चाहिए तो कौन कौन से बदलाव होना चाहिए, आप हमें ज़रूर बताइएगा। मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूँगा। नमस्कार। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।